दुनिया के साथ अजूबों में एक यमुना नदी के तड़ पर इस्तित सपेद संग मर्मर्स निर्मित ताजमेल It is the most amazing and brilliant place गुम्बद नुमा इस इमारत को जब आप सिर उठा कर देखेंगे तो ये आपको किसी अजूबे से कम नहीं लगेगी इसका निर्माण मुगल सासक साज जहां ने अपनी पतनी मुम्ताज की याद में करवाया था भुविता के कारण 1983 में ताजमेल को युनेसको विश्व दरोवर में शामिल किया गया वहीं इसे भारत की इसलामी कलाकर रतन भी घोसित किया जा चुका है 42 एकड में फेले इस अदबुत ताजमेल को बनाने के लिए करीब 20,000 से अधिक मज़दूर लगाए गए थे और यह 22 वर्सों में बन कर तैयार हुआ इसके निर्माण में 1000 हातियों की सहाइता भी ली गई जो संग मरमर के पत्रों को एक जगल से दूसरी जगल ले जाने का काम करते थे सिल्फकार उस्ताद अहमद लाहुरी इसके निर्माण कार्रे के प्रमुक थे इसके निर्माण में 28 किस्म के पत्रों का प्रियोग गया था जो बगदाद, अफगानिस्तान, स्टिब्बत, मिस्र, इरान और राजस्तान से मंगवाए गए थे ताजमेल तीन रंग बदलता है और इन पत्रों का इक कमाल है कि ताजमेल सुब गुलाबी दिन में सपेद और पूर्णिमा की रात को सुन हैरा नजर आता है आप जानकर हैरान होंगे कि ताजमेल की इमारत एक लकड़ी पर बनाई गई है इस लगड़ी को नमी की जरूरत होती है जैसे जैसे इसको नमी मिलती है यह मजबूत होती जाती है यही कारणे कि ताजमेल को यमना नदी के तड़ पर बसाया गया इसकी बारिक नकासी और इस्तापत्य अद्बूत एवं बेजोड है ताजमेल दुनिया में सबसे ज़्यादा देखी जाने वाली इमारत है प्रति दिन करीब 12,000 सेलानी से देखने आते हैं ताजमेल देखना हमारे लिए एक बहतरीन एक्सपीरेंस था ताजमेल से आप युम्रा निदी का भी शांदार विहंगम द्रिश्य देख सकते हैं आप जानकर हैरान होंगे कि ताजमेल की इमारत एक लगड़ी पर बनाई गई है इस लगड़ी को नमी की जरूरत होती है जैसे जैसे इसको नमी मिलती है यह मजबूत होती जाती है यही कारण है कि ताजमेल को युम्रा नदी के किनारे पर बनाया गया इसके बारिक नकासी और इस्तापत्य अद्बूद एवं बेजोड है ताजमेल दुनिया में सबसे ज़्यदा देखी जाने वाली इमारत है भारते नागरिक के लिए इसका टिकेट 50 रुपे एवं विदेशे सेलानियों के लिए इसका टिकेट 200 रुपे है अगर आप इस कोविड काल में ताजमेल देखने जा रहे हैं तो साम 6 बजे से पहले पहुँच जाए अन्यता आपको खाली हाथ आना पड़ सकता है अगले भाग में आप जेपूर की सेर करने वाले हैं इस कड़ी में आप जेगर दूर्ग, आमेर दूर्ग और हवामेल एवं जेपूर का शांदार चित्रन देखने वाले हैं